हाय गाइस, मेरा नाम है Parag Pal, आप सबका एक बार फिर से स्वागत है हमारे इस नए वीडियो में। तो इस वीडियो में मींस लेक्चर नंबर 8 में हम बात करने वाले हैं rate analysis for plain cement concrete work, जो कि फाउंडेशन के नीचे होता है। तो दोस्तों हम इसमें कंसिडर करके चलते हैं कि हमारे पास 10 मीटर क्यूब का क्वांटिटी है और हम यहाँ पे मिक्स ले रहे हैं one is to two is to four, cement is to sand is to aggregate. ठीक है, तो हमारे पास सबसे पहले अगर मुझे सीमेंट बैग निकालनी है तो मैं क्या करूंगा, हमारा जो 52% परसेंटेज ऑफ ड्राई वेट परसेंट का जो हम ड्राई वॉल्यूम कन्वर्ट करने के लिए जो 52% कंसीडर करते हैं उसके साथ हम क्वांटिटी को मल्टीप्लाई करेंगे, डिवाइडेड बाय मिक्स का एडिशन इनटू जो भी कंसर्न सीमेंट के लिए जो मिक्स है 1 उसको यहाँ पे रखेंगे इनटू 28.8 ताकि सीमेंट का वॉल्यूम बैग में कन्वर्ट हो सके। आपको मिल जाएंगे बैग 63 बैग्स। उसके बाद सैंड इंक्लूडिंग बल्किंग आपको निकालना है तो ये सेम पैरामीटर मल्टीप्लाई बाय 2 जो कि सैंड का कंपोनेंट है इनटू वॉल्यूम जो कि हम कर रहे हैं यहाँ पे 10 मीटर क्यूब के लिए into 1.05 for the 5 percentage of bulkiness in the sand, वो आपको देगा 4.56 मीटर क्यूब वर्क। ओके, मतलब आपको 10 मीटर क्यूब का पीसीसी करने के लिए 4.56 मीटर क्यूब इतनी सैंड की जरूरत लगेगी। उसके बाद अगर आपको कोर्स एग्रीगेट निकालना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, सेम कंपोनेंट को 4 के साथ मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, मतलब इस कंपोनेंट के साथ मल्टीप्लाई करना पड़ेगा इनटू क्वांटिटी, तो आपको मिलेगा 8.68। ठीक है, तो चलो अभी हम हमारे एक्सेल शीट्स में चलते हैं जहां पे हमने rate analysis किया है, rate analysis ऑफ पीसीसी। अभी देखिए हम यहाँ पे 1 मीटर क्यूब के लिए काम कर रहे हैं। ठीक है, आपको 1 मीटर क्यूब के लिए ही करना है, ठीक है, आपको ज्यादा नहीं करना है क्योंकि हमारे पास ऑलरेडी प्लेन सीमेंट कंक्रीट का ओवरऑल क्वांटिटी है जिसको हम 1 से मल्टीप्लाई करेंगे। तो हम यहाँ पे मिक्स यूज कर रहे थे one is to two is to four, आप one is to three is to six भी यूज कर सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कौन सा मिक्स यूज करना चाहते हैं। ठीक है, उसके बाद उस रिस्पेक्ट में आपको यहाँ पे सीमेंट की का क्वांटिटी मिलेगा, उसकी बैग मिलेगी, कितना नंबर ऑफ बैग लगने वाला है, मतलब 1 मीटर क्यूब का काम करना है तो आपको 6.25 इतनी बैग लगना चाहिए। ओके, आपको कितना सैंड लगेगा, कितना कोर्स एग्रीगेट लगेगा। तो यहाँ पे मैंने सारी क्वांटिटी लगी है, साथ के साथ लेबर का कितना प्रोपोर्शन आपको लगेगा, मतलब मिस्त्री आपको 0.05 पर डे लगेगा for a 1 metre cube of the PCC work, mason लगेगा, मेल मजदूर लगेगा, फीमेल मजदूर लगेगी और आपको भिश्ती लगेगा। ओके, और स्कैफोल्डिंग का भी काम आपको लमसम में लगेगा। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, इन सब का जो अमाउंट है हम इनको चेंज कर देते हैं, इनके रेट आपको चेंज करने पड़ेंगे। ओके, उस रिस्पेक्ट में आपको यहाँ पे 1 मीटर क्यूब के लिए कॉस्ट यहाँ पे मिल जाएंगी, जहां पे हम वाटर चार्जेस 2% कंसीडर कर रहे हैं, मशीनरी चार्जेस 5% यूज कर रहे हैं और कॉन्ट्रैक्टर प्रॉफिट 10 टका ही ले रहे हैं। तो आपको जो कॉस्ट आएगी वो आएगी 5575 रुपीज। तो हम क्या करेंगे, हमारे एब्स्ट्रैक्ट की शीट में जाएंगे, यहाँ पे जो प्लेन सीमेंट कंक्रीट लिखा है उसके आगे हम यहाँ पे इक्वल्स टू लगा के हमारे आर ए ऑफ पीसीसी में जाएँगे, ओके, और इसको सिलेक्ट कर लेंगे। ये आपको आपके एक्सेल शीट में खुद बना के आपको करना पड़ेगा, लेकिन ये टूल्स आपको सारे मैं ऑनलाइन अवेलेबल करवाऊँगा, ठीक है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे वो रेट आ गया। बस अभी इसको मैं कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर देता हूं ताकि आपको पता चले कि हमें जो पीसीसी का काम करने के लिए हमें लगने वाला है कितना, 10,872 रुपीस, ठीक है, क्योंकि हमारे पास जो क्वांटिटी है 2 मीट्रिक क्यूब है। ओके, नाउ अभी ये जो सारी अमाउंट्स है इनको मैं थोड़ा राउंड अप कर लेता हूं ताकि ये हमें प्रॉपर तरीके से दिखे। लास्ट जो वीडियोस रहेंगे, लास्ट लास्ट वीडियोस, उन वीडियोस में दोस्तों आपको सारे rate analysis का मैं प्रॉपर एक यूटिलाइजेशन बताऊंगा। सेम रेट्स हम उसमें यूज करेंगे, जिसका यूज करके आपको ये पता चलेगा कि हमें किस तरीके से यहाँ पे काम करना है। Okay okay, it's not refolding, then it's okay, no issue, ठीक है। नाउ अभी हम बात करेंगे न्यू एनालिसिस के बारे में, जिसका नाम है rate analysis of beam. Okay, देखिए rate analysis of बीम, उसके बाद rate analysis of column, rate analysis of plinth beam, rate analysis of the slab. Okay, slab is somewhat different, but ये सारी चीजें मोर और लेस सेम होती है जब हम बात करते हैं परसेंटेज के बारे में ऑफ द स्टील। तो जब मैं rate analysis of बीम बात कर रहा हूं तो इसमें हम कंसीडर कर रहे हैं कि 10 मीटर क्यूब का हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, वॉल्यूम कंसीडर कर रहे हैं। एक डिफरेंट मिक्स में यहाँ पे कंसीडर कर रहा हूँ one is to one by two is to three, मतलब सीमेंट की एक bag, one is to one point five मतलब डेढ़ bag of sand, okay, and 3 portion of the what, मतलब 3 portion of the aggregate. Okay, तो हम यहाँ पे सबसे पहले ड्राई कंक्रीट का मिक्स निकालेंगे। 1.52 मतलब 52% से मल्टीप्लाई करेंगे हमारे वॉल्यूम को, ये मिल गया हमें 15.2। तो इससे हम सीमेंट की क्वांटिटी निकालेंगे 15 बाय 15.2 बाय मिक्स का एडिशन, ये मिल गया। अभी इस वॉल्यूम को, इस मीटर क्यूब को हम 0.035 से अगर डिवाइड करते हैं तो आपको बैग मिल सकते हैं। मतलब बैग निकालने के दो तरीके मैंने आपको बताए कि एक तो 28.8 से मल्टीप्लाई करो या फिर 0.035 से क्या करो, डिवाइड करो उस सीमेंट सीमेंट के वॉल्यूम को, ठीक है। तो आपको बैग्स मिल गई, मतलब आपको 10 मीटर क्यूब का काम करने के लिए कितना 78.94 इतनी बैग लगनी चाहिए। तो 1 मीटर क्यूब का काम करने के लिए कितना लगना चाहिए, 7.89। क्वांटिटी ऑफ सैंड निकालना है, वो कैसे निकालेंगे, इस ही पर्टिकुलर मटेरियल, इसी पर्टिकुलर वॉल्यूम को हम इस पर्टिकुलर मिक्स से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपको मिल जाएगा कितना, 4.144। ओके, एग्रीगेट निकालने के लिए हम क्या करेंगे, इसी क्वांटिटी को हम 3 से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको यहाँ पे मिल जाएगा 8.289 मीटर क्यूब। लेकिन हम 2 परसेंटेज ऑफ स्टील भी यूज कर रहे हैं, ओके, हमारे इस पूरे बीम में, तो हम क्या, हमें क्या करना है, जस्ट 10% का हमें 2% निकालना है, which become 0.2 metre cube. Okay, अभी हम हमारे एक्सेल शीट में चलते हैं, इसको पहले हम सेव कर लेते हैं। Rate analysis of बीम में हम चलते हैं।
तो यहाँ पे जो मैं बीम का आपको बता रहा हूँ, it is similar with respect to the plinth beam also and for lintel also. ठीक है, तो हम यहाँ पे तीनों का एक साथ ही rate analysis करेंगे। तो मैं यहाँ पे देखिए, मैं यहाँ पे डिफरेंट मिक्स यूज करता हूँ, one is to three is to six हम यहाँ पे यूज कर रहे हैं। ओके, जिसमें वन मीटर क्यूब के लिए मुझे चार बैग लगने वाली है। ओके, क्वांटिटी इतनी लगने वाली है सैंड की। ये सारा कैलकुलेशन हमने यहाँ पे किया। यहाँ पे मैं सैंड का कैलकुलेशन जो हमने रेट प्लास्टर के लिए लिया है वही हम रेट इसमें लेंगे। हमने पंद्रह सौ लिया है तो यहाँ पे भी हम उतना ही लेंगे, वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। ओके, एग्रीगेट के लिए हमने सोलह सौ लिया है, उतना ही लेंगे। ओके, स्टील का जो कैलकुलेशन है वो यहाँ पे मैंने लिखा है कि, कि, कितना केजी आपको लगेगा और कितना केजी ऑफ बाइंडिंग वायर आपको लगेगा, वो भी हमने कैलकुलेशन यहाँ पे करके रखे हैं। तो आपको बस इसका यूज कैसे करते हैं हम ये आपको बता रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पे सबसे पहले आपको रेट डालना है कितना केजी चल रहा है। तो मैं यहाँ पे डालता हूँ नब्बे रुपए केजी चल रहा है, ये अस्सी रुपए केजी चल रहा है। ओके, फिर इनके आपको यहाँ पे रेट डालना है। सेंटरिंग और शटरिंग के लिए भी हम यहाँ पे परसेंटेज कंसीडर कर रहे हैं। हमें हेड मेसन लगने वाला है zero point zero five per day, zero point three zero mason लगेगा, मजदूर लगेगा वन, भिश्ती लगेगा पॉइंट थ्री, ब्लैकस्मिथ लगेगा वन पॉइंट फाइव, हेल्पर लगेगा पॉइंट फाइव, ओके, कारपेंटर लगेगा पॉइंट एट, हेल्पर एंड कारपेंटर लगेगा पॉइंट फोर। इस तरीके से कॉन्ट्रैक्टर प्रॉफिट हम दस टक्का लेके, वाटर इलेक्ट्रिक चार्जेस हम थ्री परसेंट लेके इसको फाइनलाइज करेंगे तो हमें कॉस्ट आएगी thirty four thousand two hundred and ten metric, मतलब इतना cost for one metre cube के लिए हमें आएगा। तो हम क्या करेंगे, इस कॉस्ट को एब्स्ट्रैक्ट ऑफ एस्टिमेट में जाएँगे। ओके, और जो हमारा बीम का जो हमारा यहाँ पे काम है, ओके, जो हमारा बीम का यहाँ पे काम है, जस्ट वेट अ मिनट, मैं आपको दिखाता हूँ। ये जो स्टील, ये जो बीम का कंक्रीट है, तो यहाँ पे आपको एक चीज ध्यान में रखनी है दोस्तों। क्या होता है कि जब हम बीम में जाते हैं, जब हम rate analysis करते हैं, तो हम तो सारी चीजें लेते हैं, लेकिन आपको यहाँ पे, ओके, आपको यहाँ पे ये जो पर्टिकुलर चीज है, ओके, ये आपको यहाँ पे लेनी है। ओके, बट जब हम बार बेंडिंग शेड्यूल से लेके आएँगे, ठीक है, तो उस टाइम में आपको ये ध्यान में रखना है कि आप मतलब इसको दो तरीके से आप कर सकते हो। ये तो आप इस पूरे कैलकुलेट को लेके, कैलकुलेशंस को लेके जा सकते हो, ओके, या फिर आप अलग तरीके से इसको आइडेंटिफाई कर सकते हो। जैसे मान के चलो कि अभी मेरे पास जो कैलकुलेशन है वो वन मीट्रिक क्यूब के लिए, तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, यहाँ पे मैं जो मेरा स्टील है, मतलब जैसे मैं आपको बताना चाहूँगा, ओके, जो स्टील का वर्क है, जैसे कॉलम का हो गया, ओके, कॉलम का स्टील क्वांटिटी है, ओके, उसके बाद जो मेरा स्लैब का है, इनको मैं क्या करूँगा, डिलीट कर दूँगा। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, बीम में जाएँगे और ये पे जो स्टील जो है इनका हम क्या कर देंगे, हटा देंगे, दिस वी विल रिमूव.
ये हम रिमूव कर देंगे। लेकिन हम इसके लिए जो कॉस्ट रहती है कारपेंटर की, हेल्पर की, सन्ड्रीज की, ब्लैकस्मिथ की, हम उसको रखेंगे ताकि हमारा बार बेंडिंग शेड्यूल से जो हमें रेट मिलने वाला है वो हमारा प्रॉपर रहे। ठीक है, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, ये जो कॉस्ट मुझे मिली है this only cost for the RCC work और स्टील का वर्क करने के लिए, तो ये जो कॉस्ट रहेगी छह हजार चार सौ इकसठ रुपए। हम यहाँ पे जाएँगे, ओके, बीम के कंक्रीट क्वालिटी में जाएँगे और इक्वल्स टू दबा के बीम में जाएँगे यहाँ पे और इसको सिलेक्ट करेंगे, एंटर, राइट। सिमिलरली हम Plinth Beam का भी ऐसा करेंगे, तो Plinth Beam में चलते हैं। हम यहाँ पे one is to one point five three use कर रहे हैं। हम स्टील का जो हमारा रेट है हम उसको यहाँ से निकाल देंगे। हम इसको यहाँ पे इसको यूज करते हैं पंद्रह सौ, इसका यूज करते हैं यहाँ पे सोलह सौ। नीचे भी देखिए हमने इस तरीके से सारे मेसन सारे हमने जितने भी लोग लगने वाले हैं हमने यहाँ पे कंसिडर किए हैं। तो हमको कॉस्ट आ रही है seven thousand three hundred and fourteen rupees. तो हम यहाँ पे जाएँगे Plinth Beam के लिए, ओके, इक्वल्स टू, ठीक है, इक्वल्स टू हम पिन Plinth Beam में जाएँगे, इसकी कॉस्ट कंसीडर करेंगे, एंटर दबा देंगे, ठीक है। ये टोटल कैलकुलेशन हम बाद में करेंगे ना। उसके बाद ये जैसे हमारा हो गया, अभी हम लिंटल के लिए भी जाएँगे, ओके। जैसे हम लिंटल के लिए जाते हैं तो सिमिलरली हम यहाँ पे जाके तो स्टील का हमारा जो कॉस्ट है उसको हम यहाँ से निकाल देंगे। क्यों निकालेंगे? बिकॉज हम बार बेंडिंग शेड्यूल से हम क्वांटिटी हमने निकाली है, ओके। हमें बस वहाँ पे जाके एक केजी का रेट डालना है, ओके, इसलिए हम यहाँ पे कुछ कर नहीं रहे हैं, ओके। तो हमें यहाँ पे कितना रेट मिला, फोर थाउजेंड एंड टेन रुपीज। तो हम एब्स्ट्रैक्ट ऑफ एस्टिमेट में जाएँगे और लिंटल में कंक्रीट में जाके हम यहाँ पे इक्वल्स टू दबाएँगे और लिंटल में जाके इसको सिलेक्ट करेंगे, एंटर। नाउ अभी देखिए, अभी हम यहाँ पे फिर से इक्वल्स टू इनको पहले हम मल्टीप्लाई कर लेते हैं प्रॉपर तरीके से, okay, multiply by this function, ठीक है, और इसको कॉपी करते, wait a minute, just give me one minute, copy करते हैं और नीचे पूरा इसको खींच के लेके आते हैं, कंट्रोल वी, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे अभी हमने क्या किया, जो स्टील क्वांटिटी को छोड़ के जो हमारा कंक्रीट का वर्क था और स्टील का वर्क करने के लिए हमने यहाँ पे क्या किया, कोडिफिकेशन किया। तो अभी यहाँ पे सिर्फ हमें क्या करना है, सिर्फ एक केजी स्टील का हमें कॉस्ट डालना है। तो हम क्या करेंगे, एवरेज मेन स्टील का कॉस्ट जा रहा है नब्बे रुपए, बाइंडिंग वायर का जा रहा है अस्सी रुपए, तो हम एवरेज कॉस्ट जो है वो लेके चलेंगे कितना, नाइन्टी रुपीज, बिकॉज मैक्सिमम वैल्यू आपको लेके चलना है। तो हम यहाँ पे नाइन्टी लिखेंगे पर केजी, तो यहाँ पे आपको टोटल कॉस्ट मिल जाएँगी, ठीक है। उसके बाद हमको बीम के लिए भी देखना है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे नाइन्टी, तो आपको यहाँ पे टोटल कॉस्ट मिल जाएँगे कि बीम के लिए इतना स्टील आपको लगने वाला है जिसकी कॉस्ट इतनी आने वाली है। फिर हम लिंटल के लिए भी यहाँ पे लिखेंगे नाइन्टी, तो आपको यहाँ पे इतनी कॉस्ट लग जाएगी, ठीक है। स्लैब के लिए भी आपको यहाँ पे नाइन्टी लिखना है और जो आपका कंक्रीट कॉलम है उसके लिए भी आपको उतना ही लिखना है।
ठीक है, तो स्टील का जो आपका वेट है आपको यहाँ पे इतना है। अभी जो पेंट के लिए होता है, पेंट का भी हम यहाँ पे लिख देते हैं फिफ्टी रुपीज पर लीटर के हिसाब से आप यहाँ पे लिख सकते हैं, कोई इश्यू नहीं है। ओके, तो ये आपका एक प्रॉपर कॉस्ट यहाँ पे हो गया। नाउ दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में जब हम आएंगे तो मैं आपको कंक्रीट का बार बेंडिंग शेड्यूल बताऊंगा और उसके बाद हम स्लैब का बार बेंडिंग शेड्यूल आपको बताएंगे। Thank you so much guys, have a nice day, bye bye.